Hello and welcome to CMC Indore. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत में अब टोटल 75 वेटलैंड्स हो चुके हैं जो कि ramsar sites बनाए जा चुके हैं। देखिए, सभी वेटलैंड्स को रामसर साइट नहीं बनाया जाता है। हम इस पूरी वीडियो में 75 ramsar sites की लिस्ट देखेंगे। ramsar sites उन वेटलैंड्स को बनाया जाता है जिनको कंजर्वेशन की यानी संरक्षण की बहुत ज्यादा जरूरत है। आप सभी को पता है कि एग्जाम में इससे रिलेटेड एक ना एक सवाल बनता ही है कि भैया ये वाला वेटलैंड जो है, ये जो रामसर साइट है, ये कहाँ पर स्थित है, किस राज्य में स्थित है। तो पूरे 75 वेटलैंड्स की लिस्ट हम जो है इस वीडियो में देखेंगे जो कि अब ramsar sites बन चुकी हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि भारत में अब कुल कितनी और पहले कितनी। देखो, जब वेटलैंड्स को ramsar sites घोषित किया जा रहा था तब बहुत ही कम, 27-28 ही ramsar sites भारत में हुआ करते थे। लेकिन अब जब भारत ने अपनी आजादी के 75 साल पूरे कर लिए हैं, उसी उपलक्ष्य में भारत में कुल 75 ramsar sites हो चुके हैं। अब आप सोचेंगे कि भाई रामसर साइट होते क्या है, ये नाम रामसर क्यों पड़ा? ये नाम इसलिए पड़ा क्योंकि एक समय पे फरवरी 2 1971, ये डेट है 2 फरवरी 1971 के समय पर रामसर नाम की जो जगह है, ईरान नाम के देश में एक जगह है, शहर है रामसर, वहां पर एक कन्वेंशन हुआ था। बहुत सारे देश आपस में आकर बैठे थे और उन्होंने ये डिस्कस किया कि भाई दुनिया भर में जितने भी देश हैं वहां पर जो ऐसी आर्द्र भूमियां हैं, ऐसे वेटलैंड है जिनको संरक्षण की जरूरत है, उनको हम ramsar sites की श्रेणी में अब लाएंगे और उनको कंजर्व करेंगे। लेकिन भारत ने 2 फरवरी 1971 को रामसर कन्वेंशन को साइन नहीं किया था। अगर आपसे पूछा जाए भारत ने कब साइन किया था, तो भारत ने 1 फरवरी 1982 को, यानी काफी सालों बाद इसको साइन किया था, जिसके बाद भारत में भी ramsar sites को घोषित किया जाने लगा। पूरे भारत में सबसे ज्यादा ramsar sites किस राज्य में अगर आपसे पूछा जाए तो तमिलनाडु में है। टोटल 14-15 यहाँ पर वेटलैंड्स ऐसे हैं जिनको ramsar sites घोषित किया गया है। वेटलैंड्स की अगर मैं बात करूं कि वेटलैंड होते क्या है, तो वेटलैंड जो है कोई भी ऐसा एरिया जो मार्शी हो, फेन हो, पीटलैंड हो, वाटर हो, वाटर that is static और फ्लोइंग, फ्रेश, ब्रैकिश और सॉल्ट। मतलब इसका यह है कि कोई भी ऐसी जगह जो साल के मैक्सिमम पीरियड में, ज्यादातर समय में साल भर में पानी के नीचे डूबा हो, चाहे वो कोई दलदली क्षेत्र हो, है ना। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि लो टाइड के समय पर उस पानी का जो डेप्थ है, मतलब जो गहराई है, वो 6 मीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, तभी वो वेटलैंड घोषित किया जाएगा, ठीक है। और उस वेटलैंड को रामसर साइट तब घोषित किया जाएगा जब वो कंजर्वेशन की जरूरत जब उसको हो। तो चलिए अब हम लिस्ट देख लेते हैं, पूरे 75 वेटलैंड्स की हम लिस्ट देख, लिस्ट देखेंगे जो कि रामसर साइट है। इसी एक वीडियो में आपका ये जो लिस्ट है वो कंप्लीट हो जाएगा। पहला है कोलेरू झील। कोलेरू झील को वेटलैंड घोषित किया गया, ये आंध्र प्रदेश में स्थित है।
दीपर बील असम में स्थित है। काबरताल वेटलैंड बिहार में स्थित है। खिजाड़िया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी वेटलैंड है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर वेटलैंड है, ठीक है, ये आपका गुजरात में स्थित है। नाल सरोवर, थोल लेक, वाधवान, ये तीनों ही आपका गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट है, मैं हरियाणा की बात करूंगी। हरियाणा में दो वेटलैंड के नाम यहाँ आपको दिख रहे होंगे, एक है भिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, दूसरा है सुल्तानपुर नेशनल पार्क। अब आप ये सोचेंगे कि नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को वेटलैंड क्यों घोषित किया है, उसके अंदर ऐसी कुछ जगहें हैं जिनको वेटलैंड घोषित किया गया है और वो रामसर साइट के तहत अब आते हैं। नेक्स्ट है चंद्रताल वेटलैंड, ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। रेणुका वेटलैंड हिमाचल प्रदेश में स्थित है। पोंग डैम लेक हिमाचल प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट जम्मू कश्मीर की अगर बात करूं तो तीन वेटलैंड के बारे में यहाँ जम्मू कश्मीर में लिखा है, वुलर झील, होकेरा वेटलैंड और सुरिनसार मनसार लेक्स, ये तीनों जम्मू कश्मीर में स्थित है। UT of Ladakh, UT of Ladakh में सोमोरिरी नाम का जो लेक है वो वेटलैंड है और जो कि रामसर साइट घोषित किया जा चुका है। केरला की अगर मैं बात करूं तो अष्टमुडी, षष्टम कोट्टा और वेम्बनाड, ये तीनों ही रामसर साइट्स घोषित किए गए हैं। लद्दाख में एक और वेटलैंड है जो रामसर साइट घोषित किया गया जिसका नाम है सोकर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं मध्य प्रदेश की तो भोज वेटलैंड मध्य प्रदेश में स्थित है। लोनर लेक महाराष्ट्र में स्थित है। नंदुर मधमेश्वर महाराष्ट्र में स्थित है। लोकटक लेक जो दुनिया का एकमात्र ऐसा झील है जिसमें फ्लोटिंग नेशनल पार्क है वो मणिपुर में स्थित है। भीतरकनिका मैंग्रोव ओडिशा में स्थित है। चिल्का लेक भारत का पहला वेटलैंड है जो कि ओडिशा में स्थित है। बीस कंजर्वेशन रिजर्व पंजाब में स्थित है। हरिके, कंजली, केशोपुर मियानी ये तीनों भी पंजाब में स्थित है। नेक्स्ट है नंगल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये भी पंजाब में स्थित है। रोपर झील ये भी पंजाब में स्थित है। राजस्थान की अगर मैं बात करूं तो दो वेटलैंड यहाँ पर राजस्थान के दिए हुए हैं, केवलादेव घाना नेशनल पार्क और सांभर लेक। नेक्स्ट है तमिलनाडु। तमिलनाडु में point Calamari wildlife sanctuary and bird sanctuary located है। त्रिपुरा में रुद्रसागर लेक लोकेटेड है। उत्तर प्रदेश में Bakhira wildlife sanctuary, Haiderpur wildlife sanctuary, Nawabganj bird sanctuary और पार्वती आगरा बर्ड सेंचुरी, ये चारों जो रामसर साइट है ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट है समन बर्ड सेंचुरी, ये भी उत्तर प्रदेश में स्थित है। और भी बहुत सारे हैं, Samaspur bird sanctuary, Sandi bird sanctuary, Sarsai Nawar झील और सुर सरोवर, ये सभी उत्तर प्रदेश में स्थित है। अपर गंगा रिवर ये भी उत्तर प्रदेश में स्थित है। उत्तर प्रदेश में भी काफी सारे यहाँ पर आपको रामसर साइट्स देखने को मिल रहे होंगे। अब उत्तराखंड की बात करूं तो आसान कंजर्वेशन रिजर्व उत्तराखंड में स्थित है।
ईस्ट कोलकाता वेटलैंड पता ही चल रहा है वेस्ट बंगाल में स्थित है। सुंदरबन वेटलैंड वेस्ट बंगाल में स्थित है। करीकिली बर्ड सेंचुरी तमिलनाडु में स्थित है। तमिलनाडु में और भी रामसर साइट्स स्थित है जिनमें से नाम है Pallikaranai marsh reserve, Pichavaram mangrove, ये दोनों तमिलनाडु में स्थित है। पाला वेटलैंड मिजोरम में स्थित है। साक्य सागर मध्य प्रदेश में है। सीरपुर वेटलैंड भी मध्य प्रदेश में स्थित है। ये एक झील है, सीरपुर झील, आपको पता होगा। रंगनथीतु बर्ड सेंचुरी, ये भी वेटलैंड है, रामसर साइट है, कर्नाटका में स्थित है। नंदा लेक गोवा में स्थित है। सटकोसिया गॉर्ज ये ओडिशा में स्थित है। उद्यम मार्थंडपुरम ये तमिलनाडु में स्थित है। वेदनथंगल बर्ड सेंचुरी भी तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट है वेल्लोर बर्ड सेंचुरी, ये तमिलनाडु में स्थित है। वेम्बनूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स तमिलनाडु में स्थित है। Gulf of Mannar marine biosphere reserve, ये भी रामसर साइट है, वेटलैंड है, तमिलनाडु में है। कुथनकुलम बर्ड सेंचुरी तमिलनाडु में स्थित है। अब बात करूंगी ओडिशा की फिर से, तो तामरपारा, हीराकुंड और अंसुपाल ये तीनों ही ओडिशा में स्थित है। मध्य प्रदेश में यशवंत सागर नाम का वेटलैंड स्थित है जो कि रामसर साइट है। नेक्स्ट है चित्रनगुड़ी बर्ड सेंचुरी तमिलनाडु में स्थित है। मैंने आपको बताया था सबसे ज्यादा वेटलैंड जो है वो तमिलनाडु में है जो कि रामसर साइट घोषित किया गया है। तो यहाँ लाइन से आपको तमिलनाडु के दिखेंगे Chitrangudi bird sanctuary, Suchindram Thirur wetland complex, Vaduvur bird sanctuary और काजीरंगकुलम बर्ड सेंचुरी, ये चारों ही तमिलनाडु में स्थित है। महाराष्ट्र में है थाने क्रीक जो कि रामसर साइट है। हैगाम वेटलैंड कंजर्वेशन रिजर्व ये जम्मू कश्मीर में स्थित है। Shalbagh wetland conservation conserve reserve conservation reserve ये भी जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो ये है पूरी रामसर साइट्स की लिस्ट। ऐसा नहीं है कि भारत में सिर्फ पिछहत्तर ही वेटलैंड है, वेटलैंड बहुत सारे हैं जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, लेकिन उनमें से सिर्फ पिछहत्तर को ही रामसर साइट इसलिए घोषित किया गया है क्योंकि वो पूरी तरीके से या तो लुप्त होने की कगार पर है, सूखे जा रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा गंदे हो गए हैं, तो उनको कंजर्वेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसीलिए उनको रामसर साइट्स घोषित किया गया है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.